MP MLA कोट में पेश हुए दल्ली के CM अरविंद कैजरिवाल को मिली जमानत एक केस में आरोपता है सुप्रिम कोट में आज का पेंडिंग होने के बाजूद अपने मुकदमों कोश्य ग्रिनिस्तारत कराने की बात क्याकर स्विक्षा से हाजर हुए CM अरविंद कैजरिवाल करीब 6 वरसों से लड़का था मामला सुप्रिम कोट से मुकदमों में काफी समय से हाजरी से राहत पाए मुक्रि मंतरी अरविंद कैजरिवाल ने सुमार को स्विक्षा से MPML ले कोट में पेस होकर जमानत अरजी प्रस्तुत की स्पेसल जज पीके जयत ने दुनों मामलों में सियम कैजरिवाल की जवानत अरजी मंजूर कर ली वहीं अदालत ने गोरिगन से चुड़े केस में कुमार बिस्वास की तरफ से प्रस्तुत केस वापसी के अरजी खारिश कर गैर हाजिर रहे मामले में पेश की हुए केजरिवाल पर आरोब भी तैंग वहीं दूसरी केस में उनके तरफ से प्रस्तुत उनमोचर अरजी पर पक्षकारों से आपत्ती आमंतरित करती हुए कोर्ट ने दोनों मुकंदू में अगली कारवाही के लिए तीन दिन आउम्बर के टारिक मालूम हो कि वर्स 2014 में लोगसावा चुना के दरा अंगौरी गंच हुए मुसाफिर खाना थाने में ततकाली नाम आदमी पार्टी की लोगसावा प्रत्यासी कुमार बिश्वास के प्रचार में आये हुने के दरा अंदर लिके वरत्मार मुखी मंतरी अर्विन के जिवाल स MP MLA की BCS अदालत में चल रहा है मामले में अर्विन के जिवाल और कुमार विश्वास के तरफ से सरवत्चन्याले में आजका दाखिल की गए थी इस पर सुनवाई के पश्वास सरवत्चन्याले ने उन्हें अग्रिम आदेश सखाजी से छुड प्रतान की थी सरवत्चन्य में आजका करिच्छ वर्सों से विचार दिन है जिसमें अभ्योजन की तरफ से पैरवी में कोई रूची नहीं ली जिसका नतीजा रहा कि मुकदमे की कारवाही काफी समय से लड़की पड़ी है अभ्योजन के इस जिराई की वज़े से लंबित सुनवाई के मद्यन अदाल कुमार विश्वास के खिलाफ वारंट भी जारे हुआ था जिस पर उनकी तरफ से पैरवी कर रहे है अधिवर्ता कई पीस्यू से सुप्रिम कोट में आजका पेंडिंग होने का हावारा देका जारी वारंट के सम्मन्द आदि इस निरस्त कराने के प्यास में लगे हुए फ अपने खिलाफ लगे मुकदमों को शिग्र निस्तारिद कराने की मंसा जाहर करते हुए सुख्षा से कोट में हाजिर हुए जिने कस्टरडी में लेकर कोट ने उनकी तरफ से प्रस्तुत जमान तरजी पश्वनवाई की हलाकि उनके अंदर यह मंसा पहले क्यों नहीं पनप हैं अपने आप में सवाल है फिलाल इस पेसल जज़ पीके जुएंट ने दोनों मामलों में सीम अरविन कजरिवाल के तरफ से प्रस्तुत जवान तरजी शुकार कर ले अदर दर्लिक सियम अरविन कजरिवाल जी की कोर्ट में पेसी दि क्या वज़ में अधिन के जरिवाल जी जोजार सोट्य की मुपत्रे है और स्वीच्छा से उपस्ति नंकिति मादार्नागरी कोले को आद अरण एक प्रदैस काम कंच्री होने की एक इस हम च्रानरे की सुस् और कुछ एक मुपदमा जो मुसाफिर खाना का है उसमें कि चाल प्रासां पथम ने दिया है इसके सुनवाई की नियुक्ति राश्वास आंसर रंजे सिंग पर भी कुछ वब सुने क्या हुआ हुआ है एक मुपदमा यसी एक का लगा हुआ है जो आदेश इमें था लेकिन ब दूसरा मुपदमा 2014 में ही मुसाफिर खाना में हुआ था और दोनों मुपदमे में माननी उच्छतम न्यालय द्वारा अर्डिंट केजरिवाल जी ने एक रिट फाइल की थे उसमें प्रैक्टिकर तुप से इनको यहां उपस्त होने की छूट में दिवी थे लेकिन एक जि जमानत प्राथ्मपत का अवेदन किया जमानत शुक्रित होई और मुकदमे में चार्ज भी फिर्म हुआ एक में दूसरे मुकदमे में हमने डिश्चार्ज अप्लिकेशन दिया है जिस पर सुनवाई तीन तारीकों तीन लिग्यारकों क्या मुदमे को वापस की तरफ से जान था किसी भी काहिं में सब को एंडूजियल आलग अलग देने की को ज़र नहीं थी जो मुकदमा वापस होगा तो सबका होगा नहीं तो एक आदमी का नहीं होगा इसलिए कुमार विश्वास की अप्लिकेशन दोगा खारे को कि मुकमंत्री का कारेकरम को ले करके यहां मिश्वास के तरिके तैयारी कर देड़ी है तो इस सम्बन कर देदा है कोई पुराना वाल इसके पर हमें कोई जानकारी नहीं सिर्वास के समदन यांड है कि मंत्री आप एक जन्ता से जुड़े नेता हैं और आपके मुकमंत्री के द्वारा नहीं थो परसनल मामला है कोड़ में जोगी है इसमें संगठन को कुछ इतना ही किया गया है इसलिए मैं पुटिन आलेक मामला है कोई में गल्स मुचिना क्विस से अच्छा है काहना ठीक है पुराना मामला है कोई ऐसा नहीं ताजा मामला है कि आप पत्रकारों से भी मुझ भाया रहता है आप यह तो आप नहीं कर सकते हैं तो इस तंदर में आप तरह पत्रकारों से बात के नहीं है अब तो जो है आम आदी पाड़ी के जिल अध्याच है आपको अंदर क्यों नहीं जाने दिया अंदर हम नहीं जा रहे हैं वाई लोग जवानत नहीं है तो यहां पर एक शाशन के प्रशासन के प्रशासन वहीं काम करेंगा था इस कारशां को निकलेंगे तो यहीं पर वीकनेस माल में फूट है वहाँ पर सब लोग बैठेंगे तांगशन सिर्वाथ होगी तकारों सिर्वाथ होगी तकारों सिर्वाथ होगी तो यहीं जश्का दोगंचा हम लोगों को बेच करना पड़ेंगे